हेलो एंड वेलकम गाइस, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल India's OFT में, जहां पर आप सीखेंगे आज कक्षा 12वीं का अकाउंटेंसी कंपनी चैप्टर आज कवर करेंगे, जहां पर आपको अंश भी पढ़ना है, ऋण पत्र भी पढ़ना है। अब दोनों का बेसिक डिटेल मैं आपको थ्योरी की क्लास में दूंगा। अभी हम क्रियात्मक प्रश्न बनाने वाले हैं, तो उससे रिलेटेड जो जो चीजें इंपॉर्टेंट बताना है वो बस मैं आपको <coughs> बस मैं वो आपको बताने जा रहा हूं। तो ध्यान से सुनिए और समझिए कि आपको प्रश्न कैसे बनाना है। ठीक, हमें पढ़ना है अंश और ऋण पत्र को। अब दोनों अलग-अलग चैप्टर में है, ठीक है, परंतु दोनों एक चीज है। दोनों में जो काम होता है बिल्कुल सेम होता है, दोनों की जो प्रविष्टि है वो भी सेम है, बस थोड़े से नाम में बदलाव है। ठीक है, तो अगर आपने दोनों चैप्टर पढ़ लिया होगा तो आपको पता होगा, पर जो बच्चे नहीं पढ़े हैं आप जान लीजिए कि दोनों एक ही है। ठीक, अब अंश क्या होता है? तो अंश पूंजी का एक टुकड़ा होता है। जब किसी बड़ी कंपनी को बहुत पैसों की आवश्यकता होती है तो उस पूंजी को वो डिवाइड कर देती है, तो उसका एक अंश जो निकलेगा, सपोज 1 करोड़ पूंजी की आवश्यकता है, उसने उसको 10,000 से डिवाइड कर दिया, तो 10,000 से डिवाइड करने के बाद सिर्फ 1,000 बचा। कितना बचा? 1,000। अतः उसका एक अंश कहलाएगा 1,000 का। तो जो व्यक्ति उसके एक अंश को खरीदेगा उसको 1,000 रुपये देना पड़ेगा। तो इस तरह से इस कंपनी को 1,000 रुपये मिल जाएगी। ऐसे कर करके जब 1,000 लोग खरीदेंगे तो उसको पैसा मिलते रहेगा, तो उसके 1 करोड़ की जो पूर्ति हो आराम से पूरी हो जाएगी। तो आपको समझना है, जब किसी कंपनी को पूंजी की आवश्यकता होती है तो वो उस पूंजी को विभाजित कर देती है, और यही विभाजित या टुकड़ा अंश कहलाता है। क्लियर? अब ऋण पत्र क्या होता है? तो ऋण पत्र बिल्कुल अंश की तरह ही है। ठीक है, यहाँ पर जनता में निर्गमित कर दिए गए अंशों को ताकि लोग खरीदें और हमें पैसे मिल जाए, लेकिन हर कंपनी को पैसा मिले जरूरी नहीं है, तो कंपनी को उधार लेना पड़ता है। ठीक है, तो कंपनी क्या करती है, लोन लेती है। तो जो हम लोन लेते हैं, जो ऋण लेते हैं, वही ऋण पत्र कहलाता है। ठीक है, क्या कहलाता है? ऋण पत्र। अब ये ऋण पत्र दीर्घ अवधि के होते हैं। ठीक है, आपको जानना है कि जो भी ऋण लिया जाता है उसको चुकाने की अवधि बहुत लंबी होती है, दीर्घ अवधि की होती है। यहाँ भी सेम चीजें हैं, यहाँ भी आवेदन की जाती है, यहाँ भी आवेदन होता है, यहाँ भी आवंटन होता है, यहाँ भी आवंटन होता है। प्रथम याचना, प्रथम याचना, अंतिम याचना, अंतिम याचना दोनों में होती है। ठीक, अब कुछ विशेष पंजी प्रविष्टि। जब जनता में इतने अंशों को निर्गमित किया जाता है तो आवेदन प्राप्त होता है जनता से। तो जब जनता से आवेदन प्राप्त होता है तो बैंक खाता विकलन करते हैं अंश आवेदन खाता से। ठीक, तो जब आप अंश वाले चैप्टर में होते हैं जिसमें समता अंश, पूर्वाधिकार, दो अंश आपको पढ़ना होता है, तो अगर आपको समता अंश दिया तो आपको समता अंश आवेदन खाता विकलन बोलना है। ठीक है, पूर्वाधिकार अंश हुआ तो पूर्वाधिकार अंश आवेदन खाता विकलन बोलना है। आपको याद रखना है कि जिस भी समता, जिस भी अंश का नाम होगा उस नाम को आप सबसे पहले लिखेंगे, फिर सारी प्रविष्टि करना है। तो अगर आवेदन, आवंटन, प्रथम याचना, अंतिम याचना हो तो क्या क्या प्रविष्टि होती है, चलिए एकदम बेसिक से जानते हैं। अगर आवेदन प्राप्त होता है तो आपको बैंक खाता विकलन करना है अंश पूंजी खाते से। कारण में क्या लिखेंगे, इतने अंशों के लिए इतने आवेदन प्राप्त हुए।
ठीक, फिर सेकेंड एंट्री उसी का करना है कि जैसे आपने बैंक किया तो अब आपको करना है अंश आवेदन खाता विकलन अंश पूंजी खाता से। वो अंश आवेदन पहले समाकलन था, अब उसको विकलन करना है और अंश पूंजी खाता लिखना है। क्यों? क्योंकि आवेदन की जो राशि है उसको पूंजी खाता में हस्तांतरित की जा रही है, इसलिए आपको कारण में लिखना है आवेदन की राशि को पूंजी खाता में स्थानांतरित या हस्तांतरित करने पर। तो आपको पता चल गया आवेदन जब भी होगा दो प्रविष्टि की जाएगी, एक बैंक खाता विकलन अंश आवेदन से, फिर अंश आवेदन विकलन अंश पूंजी खाता से। क्लियर? कारण भी बता दिया। दूसरा, अगर अंशों को आवंटन कर दिया जाए तो अंशों का आवंटन होगा तो अंश आवंटन खाता विकलन अंश पूंजी खाता से। कारण में लिख दीजिएगा इतने अंशों के लिए इतने आवंटन की राशि प्राप्त हुई। सेम कारण आपको नीचे भी लिखना है, लेकिन सबसे पहले आपने क्या लिखा, अंश आवंटन खाता विकलन अंश पूंजी खाता से, तो अब आपको लिखना है बैंक खाता विकलन अंश आवंटन खाता से। ठीक, अगला प्रथम मांग और प्रथम मांग हो या प्रथम याचना हो तब आपको प्रथम याचना खाता विकलन करना है अंश पूंजी खाता से, फिर बैंक खाता विकलन करना है प्रथम याचना में द्वितीय खाता, फिर आपको बैंक खाता विकलन करना है अंश प्रथम याचना खाता से। तो इस तरह से आपने प्रथम आवेदन आवंटन प्रथम याचना एंट्री देख ली। अब सेम चीज आपको देखना है द्वितीय और अंतिम याचना पे। ये जब होगा तब भी आपको द्वितीय और अंतिम याचना खाता विकलन अंश पूंजी खाता से, फिर बैंक खाता विकलन द्वितीय अंश पूंजी खाता से। कारण में वही रहेगा, इतने अंशों के लिए द्वितीय याचना की राशि प्राप्त होने पर, इतने अंशों के लिए प्रथम याचना की राशि प्राप्त होने पर। क्लियर है? तो ये कुछ बेसिक जो पंजी प्रश्न होती है जो आपको पता होना चाहिए इस चैप्टर को अगर आप पढ़ना चाहते हैं। इस चैप्टर में खाते नहीं बनते, सिर्फ पंजी प्रविष्टि होता है। तो अगर आपने इसको समझ लिया तो फिर बल्ले बल्ले। अगला देखिए, अब है हमारा ऋण पत्र। क्या है? ऋण पत्र। अब ऋण पत्र की प्रविष्टि को ध्यान दीजिए। सेम आवेदन जब भी होता था बैंक खाता विकलन अंश आवेदन से, तो यहाँ पर आपको अंश का नाम नहीं लेना है, पूंजी का नाम नहीं लेना है, आपको ऋण पत्र का नाम लेना है। किसका? ऋण पत्र का। इसलिए जब आप आवेदन <clears throat> ऋण पत्रों में आवेदन देखेंगे तो आपको एंट्री करना है बैंक खाता विकलन ऋण पत्र आवेदन खाते से। क्या बोलना है? ऋण पत्र आवेदन खाते से। अब इस ऋण पत्र में परसेंट भी होगा, बारह परसेंट, छह परसेंट, पांच परसेंट, तो उस परसेंट को लगाना है, उस प्रतिशत को लगाना ही रहेगा। तो बैंक खाता विकलन मान लो छह परसेंट है तो छह परसेंट ऋण पत्र आवेदन खाते से। सेकेंड है उसी का जो आपने अंश आवेदन खाता विकलन किया, यहां पर आपको करना है ऋण पत्र आवेदन खाता विकलन, वह पूंजी खाते से तो यहाँ ऋण पत्र खाते से। समझ आया? ये चीज आपको ध्यान में रखना है। ऋण पत्र आवंटन की स्थिति में आप वहां करते हैं अंश आवंटन खाता विकलन, यहां पर आपको करना है ऋण पत्र आवंटन खाता विकलन। देखिए सेम चीज है, वहां पर आपको सामने में अंश लगा हुआ मिल रहा है, यहां पर ऋण पत्र, तो दोनों अलग है क्या? नहीं है। अब आपको समझ में आया, अंश पूंजी खाता की जगह आपको ऋण पत्र खाते से, बैंक खाता विकलन ऋण पत्र आवंटन खाते से, प्रथम याचना होगा तो ऋण पत्र प्रथम याचना खाता विकलन ऋण पत्र खाते से, उसका सेकंड एंटर बैंक खाता विकलन ऋण पत्र प्रथम याचना खाता से, आम, अंतिम याचना की होगी तो ऋण पत्र अंतिम याचना खाता विकलन ऋण पत्र खाते से, फिर ऋण पत्र सॉरी बैंक खाता विकलन ऋण पत्र खाते से। इस तरह से आपको इसका भी प्रविष्टि करना है। तो प्रविष्टि तो समझ में आ गया, दोनों का सेम है, बस आपको अंश वालों में अंश का नाम लिखना है, ऋण पत्र में सामने में ऋण पत्र का नाम लिखना है। ठीक, ये आपको एकदम क्लियर पता चल गया।
आगे अब कुछ स्पेशल कंडीशन होते हैं। ये जो मैंने पंजी प्रविष्टि बताई ये आपको सममूल्य पर करना है। किस पर करना है? सममूल्य पर। ये इन सबकी एक बेसिक पंजी प्रविष्टि थी। जब प्रश्न ऐसा हो कि सममूल्य पर निर्गमन हो या किस्तों में राशि चुकाई जाए तो इस तरह से पंजी प्रविष्टि होती है सभी चीजों का, आवेदन का, आवंटन का, प्रथम याचना का, द्वितीय याचना का। पर कुछ स्पेशल कंडीशन देख लीजिए। ऋण पत्रों की संपूर्ण राशि प्रार्थना पत्र के साथ प्राप्त हो जाए तब हमें लिखना है बैंक खाता विकलन ऋण पत्र खाते से, ठीक है। जब समस्त राशि प्रार्थना पत्र में ही मिल चुकी, ठीक है, तो आपको टोटल अमाउंट कर देना है और यहाँ राशि लिखना है। पंजी प्रविष्टि क्या रहेगी? बैंक खाता विकलन ऋण पत्र खाते से। आवेदन के समय अगर अत्यधिक राशि आई है तो अगर उसको हम स्वीकार करके आवंटन में हस्तांतरित करते हैं तो पंजी प्रविष्टि की जाती है ऋण पत्र आवेदन खाता विकलन ऋण पत्र आवंटन खाते से, ठीक है। तो आवंटन में हस्तांतरित हो रहा है इसलिए आवंटन खाते से, और वो किसकी राशि थी? आवेदन की थी, तो ऋण पत्र आवेदन खाता विकलन ऋण पत्र आवंटन खाते से। क्लियर। अब जो अब ये हमारा जो पहला हेडिंग दिख रहा है वो है रद्द किए गए आवेदन की राशि लौटाने पर। कई बार ऐसी <clears throat> कई बार ऐसा होता है कि जितने अंशों के लिए ऋण पत्रों के लिए निर्गमन किया जाता है उससे अधिक आवेदन प्राप्त हो जाते हैं, तो कुछ आवेदन को रद्द करना पड़ता है। इसलिए आपको लिखना है अगर आपने आवेदन को लौटाया रद्द करके तो ऋण पत्र आवेदन खाता विकलन, अब वो बैंक से रिटर्न होगा तो बैंक खाते से, ठीक है। तो रद्द किए गए आवेदन पत्र की राशि को वापस करने पर कारण में लिखना है, प्रविष्टि आपको याद रखना चाहिए जब भी आप लौटाएंगे तो ऋण पत्र आवेदन खाता विकलन बैंक खाते से। अभी जो मैंने बताया ये बेसिक पंजी प्रविष्टि थी और ये तीन कंडीशन थे, ठीक। सेम प्रश्न आपको यहां भी मिलेगा, ठीक है। यहां भी किस्तों में चुकाया जाएगा, यहां भी एकमुश्त चुकाया जाएगा, यहां भी अल्पदान होगा, अभिदान होगा, सबको पढ़ेंगे एक एक करके। अभी हम समझ लेते हैं एक सिंपल प्रश्न जो सममूल्य पर आधारित है, यह समझ लीजिए जो किस्तों में चुकाई जाए, ठीक। तो पहला एम की अतिरिक्त पूंजी, ठीक है, अब वो मोहनजोदाड़ो जो भी होगा देख लेना बुक में, क्रियात्मक प्रश्न निकाल के रखिए। तो एम की अतिरिक्त पूंजी दो लाख रुपए जो कि दस रुपए वाले बीस हजार अंशों में विभाजित है, ठीक है। दो लाख रुपए की उनको पूंजी की आवश्यकता है, ठीक। अब वो पूंजी को किस तरह से विभाजित करते हैं, दस रुपए वाले बीस हजार अंशों में, ठीक। इसमें से दस हजार अंशों को जनता में निर्गमित किया, ठीक है, परंतु सिर्फ आठ हजार अंशों के लिए आवेदन प्राप्त होता है। अब दस हजार को निर्गमित कर रहे हैं लेकिन प्राप्त कितने का हुआ, सिर्फ आठ हजार का हुआ। तो सारा लेन देन जब होगा अब वो आठ हजार के अंशों पर होगा क्योंकि बस उतने के आवेदन प्राप्त हुए। अब जो प्राप्त हुआ आठ हजार अंशों के लिए आवेदन वो तीन तरह से है कि आवेदन पर दो रुपए, आवंटन पर तीन रुपए, प्रथम याचना पर दो रुपए, अंतिम याचना पर तीन रुपए। Is that clear? तो इस तरह से चार अलग अलग प्रविष्टि करना है, ठीक। अब जितने रुपए में ये डिवाइड आपको बताए जा रहे हैं उस रुपए को आपको जितने के आवेदन प्राप्त हुए उसमें गुणा करना है, ठीक। अगर ये आवेदन नहीं होता तो फिर निर्गमित कितने का किया गया उस पर गुणा करते, और अगर ये बताया बता दिया गया हो कि कितने अंशों के लिए आवेदन प्राप्त हुआ है तो एक एक रुपए जो यहाँ डिवाइड है उनका गुणा उसी में करके आपको पंजी पृष्ठ में लिखना है। तो अगर सबसे पहले हम आवेदन का एंट्री करें दो रुपए के हिसाब से तो आठ हजार का दो से गुणा कर दीजिए, आठ दूनी सोलह, आठ दूनी सोलह। तो आप पंजी पृष्ठ करेंगे अंश वाले में अंश आवेदन खाता विकलन सोलह हजार, सॉरी बैंक वाले में है ना, सबसे पहले बैंक होता है, तो सबसे पहले प्रविष्टि करेंगे आवेदन का, बैंक खाता विकलन सोलह हजार, अंश आवेदन खाते से भी सोलह हजार, फिर अंश आवंटन खाता, सॉरी अंश आवेदन खाता विकलन सोलह हजार, अंश पूंजी खाता से सोलह हजार। क्लियर। अब अगर आप आवंटन का करते हैं तो आवंटन का तीन रुपए, तो आठ या चौबीस हजार, तो प्रविष्टि तो वही रहेगी। <clears throat> अंश आवंटन खाता विकलन चौबीस हजार, अंश पूंजी खाता से चौबीस हजार, बैंक खाता विकलन चौबीस हजार, अंश आवंटन खाता से चौबीस हजार। तीसरा है प्रथम, प्रथम याचना की जब प्रविष्टि करेंगे तो उसका दो रुपए है, आठ दूनी सोलह हजार उसका भी होगा। तो जहां पर आप अंश का प्रविष्टि करेंगे जैसे कि ये, तो प्रथम अंश प्रथम याचना खाता विकलन सोलह हजार, पूंजी खाता से सोलह हजार, बैंक खाता विकलन सोलह हजार, अंश प्रथम याचना से सोलह हजार। आपकी अंतिम राशि जो है वो तीन रुपए की है, तो आठ या चौबीस हजार, तो अंश द्वितीय याचना खाता विकलन चौबीस हजार, अंश पूंजी खाता से चौबीस हजार, बैंक खाता विकलन चौबीस हजार, अंश द्वितीय अंतिम याचना से चौबीस हजार रुपए। तो इस तरह से आपको प्रविष्टि करना है। आई होप आप समझ गए। अब सेम चीज समझिएगा, हाँ आपको मैं बता देता हूं। जैसे हमने देखा आठ रुपए, आठ हजार अंश दो रुपए, तो आवेदन में आपको क्या लिखना रहेगा सोलह हजार, सेम सोलह हजार इधर सोलह हजार इधर। आवंटन का है तीन रुपए, तो आवंटन वाले में आपको आठ या चौबीस हजार लिखना है। कितना लिखना है चौबीस हजार रुपए, डबल डबल लिखा जाएगा, ठीक, मतलब विकलन में समाकलन में भी। अब है प्रथम याचना, तो प्रथम याचना का आठ दूनी सोलह हजार रहेगा और अंतिम का कितना रहेगा तो इसका चौबीस रहेगा गाइस, क्या रहेगा इसका चौबीस रहेगा, ठीक। अब ये सब मिलाकर के दस रुपए हो रहे हैं, इस दस रुपए का अगर आप इससे गुणा करते हैं टोटल आठ हजार अंशों से तो अस्सी हजार रुपये प्राप्त हुए। विकलन का अस्सी, समाकलन का अस्सी, और विकलन में ही इसको डबल डबल लिखते हैं, है ना। जैसे आपने बैंक में विकलन लिखा फिर पूंजी में हस्तांतरित किया तो सोलह मतलब अस्सी हजार तो टोटल हो रहे हैं, उसका डबल को आप जोड़ेंगे तो अस्सी का दुगना एक लाख साठ, जो कि आपको आंसर में दिया होगा, ठीक। वैसे इसमें जोड़ना जरूरी नहीं है पर मैं आपको बता दिया, तो आपने समझ लिया। अब देखिए ऋण पत्रों, ऋण पत्र में कैसी प्रविष्टि होगी। तो एक्स लिमिटेड ने बीस हजार रुपए, एक्स लिमिटेड ने बीस हजार नौ परसेंट ऋण पत्र प्रत्येक सौ रुपए का सममूल्य पर निर्गमन किया, ठीक है। अब देखिए कितने ऋण पत्र है, बीस हजार ऋण पत्र है, बीस हजार नौ परसेंट ऋण पत्र प्रत्येक को सौ रुपए में सममूल्य पर निर्गमित किया। तो आवेदन बीस रुपए, आवंटन तीस रुपए, जो बचा वो प्रथम और अंतिम याचना पर है। तो सौ रुपए में बीस रुपए ये ले गया, तीस रुपए ये ले गया, कितना बचा पचास रुपए बचा। तो पचास रुपए किसका है, प्रथम और अंतिम याचना का है। ये आपको इस तरह से राशि पहले अलग करना है। अब जब प्रविष्टि करेंगे तो उनकी राशि और जो आ, अंश या ऋण पत्र रहेंगे उससे गुणा करके करना है। तो देखिए अगर मैं पहला एंट्री करूं आवेदन का, तो मुझे ये एंट्री करना है बैंक खाता विकलन ऋण पत्र आवेदन खाते से। तो जब मैं बोलूंगा बैंक खाता विकलन तो मुझे कितना लिखना है, बीस और बीस का गुणा करना है, तो बीस दूनी चालीस, चार जीरो को उतार देना है, ठीक। तो चार लाख रुपए हो जाएगा। कितना हो जाएगा, चार लाख रुपए। तो इस तरह से आपको प्रविष्टि करना है। बैंक खाता विकलन ऋण पत्र आवेदन खाता से चार चार लाख रुपए लिखेंगे, फिर ऋण पत्र आवेदन खाता विकलन ऋण पत्र खाता से। आवंटन में आएंगे तो आवंटन का तीस है, तो तीस का गुणा इसे करेंगे तो फिर साठ मतलब छह लाख होगा। तो छह लाख लिखेंगे तो ऋण पत्र आवंटन खाता विकलन छह लाख, ऋण पत्र आवेदन से छह, मतलब ऋण पत्र खाते से छह लाख, बैंक खाता विकलन छह लाख, ऋण पत्र आवंटन खाते से छह लाख। अब हम प्रथम और अंतिम पे आएंगे तो आपको दोनों को एक साथ लिखना है। अंश सॉरी ऋण पत्र प्रथम और अंतिम याचना खाता विकलन कितना, पचास का गुणा ऐसे करेंगे तो फिर वो दस लाख हो जाएगा। कितना हो जाएगा, दस लाख। पचास गुणित आपको बीस हजार करना है, ठीक है। तो पचास दूनी सौ, बाकी का चार जीरो, तो ये दस लाख हो जाएगा। तो आपको लिखना है अंश प्रथम सॉरी ऋण पत्र प्रथम और अंतिम याचना खाता विकलन एक दस लाख रुपए, ऋण पत्र खाते से दस लाख, बैंक खाता विकलन दस लाख, ऋण पत्र खाते से दस लाख, ठीक। तो प्रविष्टि यही रहेगी, राशि बस अलग अलग रहेगा। ये है आपका सममूल्य पर निर्गमन। समझ आया, ठीक। तो ये मैंने एक बेसिक एग्जांपल दिया जिसकी सहायता से आप ऐसे प्रश्न बना सकते हैं जो कि काफी सरल होते हैं, जहां पर आपको कुछ अंश या कुछ ऋण पत्र की राशि आपको दी जाएगी, कितने ऋण पत्र कितने <clears throat> अंश है, जो किस तरह से विभाजित है। अब कुल रुपए भी दिया होगा तो यहाँ पर कुल रुपए दस था, अब वो दस रुपए, दो रुपए आवेदन, तीन रुपए आवंटन, दो रुपए प्रथम, तीन रुपए अंतिम याचना पर डिवाइड था, सबको जोड़ेंगे तो दस रुपए होगा। यहाँ पर सौ रुपए था, अब जो सौ रुपए था वो बीस रुपए आवेदन पर, तीस रुपए आवंटन पर जो बचा उस पर था, तो विभाजित था। यहाँ पर बस आपको सबका अलग अलग प्रविष्टि करना है, जो जो बताया गया है, बस पंजी प्रविष्टि आपको याद होना चाहिए। तो ऐसे प्रश्न बहुत आसानी से आपसे बन जाएंगे। अब हम देखेंगे संपूर्ण राशि अगर एकमुश्त प्राप्त हो जाए तो क्या होगा। संपूर्ण राशि एकमुश्त, यहां पर जो प्राप्त हुआ किस्तों में प्राप्त हुआ और सममूल्य पर प्राप्त हुआ। अब हम देखेंगे किस्तों में अगर भुगतान हो तो क्या होता है, ठीक। तो अभी के लिए मैं इसको मिटा रहा हूं, अगर आपने नहीं लिखा तो पंजी प्रविष्टि को नोट कर लीजिए, क्योंकि पूरे चैप्टर में बस यही काम करना है, ठीक। तो चलिए स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट टॉपिक। तो अब आप सीखेंगे एक मुश्त राशि प्राप्त होती है, संपूर्ण राशि एक साथ प्राप्त होती है तो क्या करेंगे। प्रश्न ध्यान से देखिए, पहले मैं कंपनी का बता रहा हूं। कंपनी का प्रश्न है, एक कंपनी ने तीस हजार समता अंश, बीस हजार पूर्वाधिकार अंश को निर्गमित किया जो आवेदन पर ही प्राप्त हो गए, संपूर्ण राशि आवेदन पर प्राप्त हो गई। समता अंश दस रुपए में थे, सभी अंशों की कीमत दस रुपए में थे और यहाँ पर प्रति दस रुपए के हिसाब से पूर्वाधिकार अंश थे। समता अंश और पूर्वाधिकार अंश दोनों दस दस रुपए वाले में आ, समता और पूर्वाधिकार अंशों का जो मूल्य है वो दस दस रुपए है। तो आपको अंशों के अंशों अंश पता है, कुल कितने अंश है, कुल रुपए पता है, दोनों का गुणा करना है और फिर प्रविष्टि करना है, ठीक। तो देखिए सबसे पहले दोनों ही अलग अलग अंश बैंक एक साथ आवेदन पर प्राप्त हो गए, तो एक साथ प्राप्त हुआ तो आपको सबसे पहले लिखना है बैंक खाता विकलन, कुल राशि जितने को मिलाकर के प्राप्त हुआ, तो तीस हजार समता अंश, बीस हजार ये तीस और बीस पचास हजार, पचास में अगर दस का गुणा करेंगे तो पांच लाख, कितना हुआ पांच लाख रुपए। आप लिखेंगे बैंक खाता विकलन पांच लाख रुपए मिल गया। अब कैसे मिला, तो दस परसेंट पूर्वाधिकार को पहले लिखना है, दस परसेंट पूर्वाधिकार अंश आवेदन खाता से दो लाख रुपए। अब वो कैसे निकला, तो देखिए ये है बीस हजार का, ये कितना है बीस हजार का है, उस बीस हजार में उसके दस रुपए से गुणा करेंगे तो दो लाख निकलेगा। अब समतांश से लिखूंगा तो वो भी दस रुपए वाले हैं पर वो तीस हजार है, तो उसका गुणा करूंगा तो तीस हजार निकलेगा। अतः दस परसेंट पूर्वाधिकार अंश आवेदन खाता से दो लाख रुपए, समतांश आवेदन खाता से तीन लाख रुपए, टोटल कितने हुए भाई पांच लाख रुपए हुए। समझ आया? इस तरह से प्रविष्टि करना है। कारण में क्या लिखेंगे, तीस हजार समतांश बीस हजार पूर्वाधिकार अंशों की राशि आवेदन पर प्राप्त होने, तीस हजार समतांश बीस हजार पूर्वाधिकार अंशों की राशि एकमुश्त आवेदन पर प्राप्त होने पर, ठीक है। अगला, अब इनको पूंजी में स्थानांतरित करते हैं, तो आपको लिखना है दोनों का अलग अलग, समतांश और पूर्वाधिकार का दोनों का अलग अलग करेंगे। तो सबसे पहले आपको लिखना है दस परसेंट पूर्वाधिकार अंश आवेदन खाता विकलन दो लाख रुपए, पूर्वाधिकार अंश पूंजी खाता से दो लाख रुपए। लिखेंगे कि पूर्वाधिकार आवेदन की राशि को दस परसेंट पूर्वाधिकार आवेदन की राशि को पूंजी में हस्तांतरित करने पर समतांश की बारी होगी, तो समता अंश आवेदन खाता विकलन समतांश पूंजी खाते से तीस, तीस हजार और दस का गुणा करेंगे तीन लाख होगा, तो आवेदन राशि को पूंजी खाता में हस्तांतरित करने पर अब समतांश आवेदन की राशि है। इस तरह से लिखना है और एक मुश्त प्राप्त हो गया उसका प्रविष्टि खत्म कर देना है, ठीक है। तो ये कॉमन प्रविष्टि है, अगर दो अलग अलग चीजें होती हैं तो, अगर नहीं होता तो बस बैंक खाता विकलन फिर अंश आवेदन खाता विकलन, बस इतना ही होता। अब मैंने ऋण पत्र का नहीं लिखा है, ऋण पत्र का आप ऐसे समझ सकते हैं, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए यही दस हजार ऋण पत्र है, कितने ऋण पत्र है, दस हजार ऋण पत्र, ठीक है, जो मान लीजिए सौ रुपए में, ठीक है, दस हजार ऋण पत्रों के प्रति प्रति मूल्य कितना था, दस रुपए था, जो कि समस्त आवेदन पर एक मुश्त प्राप्त हो गई, ठीक है, संपूर्ण राशि आवेदन के समय प्राप्त हो गई समय तिथि पर। अब मैं इनका गुणा करके देखूंगा, सौ गुणित दस हजार, ठीक है, सौ गुणित दस हजार, तो जो दस हजार था उसमें इसका दो जीरो और बढ़ा देंगे, ठीक है भाई, बढ़ गया, तो कितना हुआ, सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख दस लाख रुपए हुआ। तो हम कहेंगे बैंक खाता विकलन दस लाख रुपए, ठीक है, बैंक खाता विकलन दस लाख रुपए, जो भी ऋण पत्र, ऋण पत्र के सामने दर होगा पाँच सात परसेंट, तो दस परसेंट ऋण पत्र अगर है, मान लो दस परसेंट है, तो दस दस परसेंट ऋण पत्र आवेदन खाते से, फिर दस परसेंट ऋण पत्र आवेदन खाता विकलन ऋण पत्र खाते से, ठीक है, दस परसेंट ऋण पत्र खाते से, तो इस तरह से इसकी प्रविष्टि हो जाएगी। तो आपने देखा एकमुश्त अगर ऋण पत्र प्राप्त हो चाहे अंश प्राप्त हो, उनकी प्रविष्टि इस तरह से करना है। क्लियर? अब इसके बाद आपको जानना है क्या टॉपिक है वो, तो गाइस अब हम पढ़ेंगे प्रीमियम पर निर्गमन और बट्टे पर निर्गमन। तो पहले प्रीमियम को समझ जाते हैं, ठीक है। सम मूल्य आपने पढ़ लिया, सम मूल्य से अधिक मूल्य पर निर्गमन हो तो वो प्रीमियम कहलाता है, सम मूल्य से थोड़ा कम मूल्य पर निर्गमन हो तो वो बट्टा कहलाता है। अब प्रीमियम होता क्या है? प्रीमियम एक ऐसा पूंजीगत लाभ होता है जिसको इसलिए रखा जाता है ताकि पूंजीगत जो जो खर्च और व्यय हो या हानि हो उसका निपटारा या उसका भुगतान हम इसके पैसे से कर सके, ठीक। अब होता क्या है देखिए ध्यान से, मैंने दो प्रश्न लिखे हैं दोनों के लिए। ये जो पहला प्रश्न है सौ रुपए वाले दस हजार समता अंश दस रुपए प्रति अंश के <clears throat> दस रुपए प्रति प्रीमियम पर निर्गमन किए गए, आवेदन पर संपूर्ण राशि एक मुश्त प्राप्त हो गई, उसका हमने पंजी पुष्टि किया। तो पंजी पुष्टि जनरली होता क्या है तो आपको बता दूं जानकारी के लिए, प्रीमियम 95% आवंटन पर होता है। किस पर होता है? आवंटन पर। एक ही, एक ही विशेष कंडीशन है, जब कहा जाए इतने रुपए वाले इतने अंश इतने प्रीमियम सहित आवेदन पर एक मुश्त प्राप्त हो गया, तब एक स्पेशल कंडीशन होता है। परंतु ज्यादातर वो किसमें मिलेंगे? आवंटन में मिलेंगे, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो हमारा पहला प्रश्न कहता है कि सौ रुपए वाले दस हजार समता अंश दस रुपए प्रीमियम सहित निर्गमित किए गए, संपूर्ण राशि आवेदन पर प्राप्त हो गई। तो आवेदन पर ही प्राप्त हो चुका है, तो प्रीमियम की एंट्री आपको आवेदन पर ही करना है। तो सबसे पहले आवेदन का प्रविष्टि क्या होता है? बैंक खाता विकलन अंश आवेदन खाता से। मैंने बताया था अगर अंश के सामने पूर्वाधिकार या समता लिखा हो तो उसका नाम लिखना है, ठीक है। तो मैंने नहीं लिखा है पर आपको लिखना है। आपको क्या लिखना है? बैंक खाता विकलन समता अंश आवेदन खाते से। अब राशि कितना होगा तो देखिए कितने रुपए वाले, सौ रुपए वाले, कितने अंश है, दस हजार अंश है। क्लियर हुआ। अब अगर आप उसको गुणा करके देखते हैं कि सौ रुपए गुणी दस हजार, ठीक है, तो ये सिर्फ दस लाख होगा। कितना होगा? दस लाख। इसके दो जीरो को आप इसके बगल में लिख दीजिए, तो भैया कितना हो गया? ये हो गया दस लाख। परंतु प्रीमियम दस रुपए का है, तो आपको क्या करना है, सौ रुपए में उस प्रीमियम को जोड़ना है। तो अगर आप सौ रुपए में प्रीमियम को जोड़ते हैं तो इसी दस हजार में आपको एक सौ दस का गुणा करना है। अब एक सौ दस कैसे आया? सौ रुपए वाले में आपने प्रीमियम को जोड़ा, ठीक, तो इसका गुणा करेंगे तो ये आपका हो जाएगा <clears throat> ग्यारह लाख रुपए। कितना हो जाएगा? ग्यारह लाख रुपए। इसलिए हमने लिखा बैंक खाता विकलन ग्यारह लाख रुपए, समता अंश आवेदन खाता से ग्यारह लाख रुपए, ठीक है। कारण में आपको लिखना है, कारण में आपको वही प्रश्न लिखना है। कारण में क्या लिखेंगे? सौ रुपए वाले दस हजार समता अंश दस परसेंट प्रीमियम पर प्राप्त हुए, ठीक। नेक्स्ट क्या है? नेक्स्ट आप अंश आवेदन खाता विकलन करते हैं, तो समता अंश आवेदन खाता विकलन ग्यारह लाख रुपए। अब यहां पर आपको बताना है अलग अलग, एक्चुअल में आवेदन से कितना मिला, तो एक्चुअल में आवेदन से मिला सौ रुपए के हिसाब से। किसके हिसाब से? <clears throat> सौ रुपए के हिसाब से दस हजार अंशों में गुणा करके। तो सौ को हमने दस से गुणा करके देखा, दस लाख निकला था। कितना निकला था? दस लाख। तो आप लिखेंगे दस लाख। कितना लिखेंगे? दस लाख। तो अंश पूंजी खाता से दस लाख, प्रीमियम से कितना? तो प्रीमियम से दस रुपए। कितना रुपए? दस रुपए। तो दस रुपए गुणी दस हजार, मतलब एक लाख होगा ना, इसलिए हमने लिखा एक लाख रुपए। Is that clear? तो आपको समझ में आया। प्रीमियम अगर आवेदन पर शामिल हो तो आपको सेकंड में दिखाना है। किस पे दिखाना है? सेकंड में। पहले आपको सिंपल लिखना है बैंक खाता विकलन अंश आवेदन खाता से जितना होगा रुपए और जितना उसमें प्रीमियम शामिल होगा दोनों को जोड़ करके अंशों में गुणा करके आपको लिख लेना है। क्लियर? कारण मैं आपको बता दिया बता दिया हूं, जो प्रश्न है आपका वही कारण है। या आप बोल सकते हैं आवेदन में एक मुश्त राशि प्राप्त होने पर प्रीमियम सहित, इतना लिख सकते हैं। ये मैंने बताया कि यहां पर आपको अलग अलग दिखाना है। आप सबसे पहले लिखेंगे अंश आवेदन खाता विकलन ग्यारह लाख रुपए, लेकिन आवेदन मतलब पूंजी से कितना, तो पूंजी से मतलब जितने रुपए के आवेदन सिर्फ उतने अंशों का गुणा करके आप बताएंगे, प्रीमियम का अलग से बता देंगे, एक रुपए दस रुपए जितने का भी प्रीमियम होगा उसको अलग बता देंगे। ठीक, अब <clears throat> प्रश्न है सौ रुपए वाले पांच हजार बारह परसेंट ऋण पत्र पांच परसेंट प्रीमियम पर, कितने परसेंट? पांच परसेंट प्रीमियम पर, जिसमें आवेदन तीस रुपए और आवंटन पच्चीस रुपए प्रीमियम सहित, शेष प्रथम और अंतिम याचना पर है। तो देखिए सिर्फ आवंटन पर शामिल है ऐसा बताया गया हो, इसका मतलब बाकियों की प्रविष्टि नॉर्मल होना है। कैसे? आ, आवेदन है तीस रुपए का, तो पहला एंट्री क्या करेंगे, बिल्कुल इसी के जैसे बैंक खाता विकलन ऋण पत्र आवेदन आवंटन सॉरी आवेदन से, तो बारह परसेंट ऋण पत्र आवेदन खाते से आपको गुणा करना है पांच हजार में तीस का, तो पांच तिया पंद्रह हजार, ठीक है, मतलब पंद्रह हजार ज्यादा आएगा, डेढ़ लाख रुपए आएगा। इस तरह से आपको दो एंट्री कर लेना है। फिर आपको ऋण पत्र आवेदन विकलन करना है ऋण पत्र खाते से, ठीक है, प्रथम और अंतिम याचना का करेंगे तो वो भी तो सिंपल है, ऋण पत्र प्रथम याचना खाता विकलन ऋण पत्र खाते से। मैं आपको बताता हूं सिर्फ बट्टा सॉरी प्रीमियम जिसमें शामिल है, मैं आपको बताता हूं वह चीज जिसमें प्रीमियम ऐड हो, तो प्रीमियम किस पर ऐड है? आवंटन पे। किस पर शामिल है प्रीमियम? आवंटन पर शामिल है। तो सबसे पहले उसको समझते हैं। ठीक, अब देखिए अगर हम सिर्फ आवंटन का एंट्री करें जिसमें प्रीमियम है, तो आप यहां जब पहुंचेंगे तो आपको लिखना है ऋण पत्र आवंटन खाता विकलन, ऋण पत्र आवंटन खाता विकलन, आपको गुणा करना है कितने ऋण पत्र है, पांच हजार ऋण पत्र है, कितने रुपए है, पच्चीस रुपए है, तो पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, तीन जीरो का तीन जीरो, कितना निकला एक लाख पच्चीस हजार। तो आपको लिखना है बारह परसेंट ऋण पत्र आवंटन खाता विकलन एक लाख पच्चीस हजार रुपए। अब आपको फर्स्ट में शो करना है कि प्रीमियम कितना और पूंजी से कितना, सॉरी ऋण पत्र से कितना। ठीक, तो देखिए ऋण पत्र पच्चीस रुपए में प्रीमियम शामिल है, तो प्रीमियम कितना है, प्रीमियम पांच परसेंट है। पांच परसेंट कैसे निकलेंगे, निकालेंगे तो सौ रुपए वाले जो होते हैं उसका आपको पांच परसेंट निकालना है, तो सौ रुपए वाले का पांच परसेंट पांच रुपए ही होगा। इसका मतलब ये जो पांच रुपए है वो प्रीमियम आवंटन में शामिल है। आवंटन था पच्चीस रुपए का, पांच रुपए अलग करेंगे तो एक्चुअल में आवंटन कितने का है, बीस रुपए का है। तो आपको जब ऋण पत्र से लिखना है तो आपको बीस का गुणा करना है पांच हजार से, तो बीस और पांच का गुणा करेंगे तो एक लाख होगा। तो आपने लिखा बारह परसेंट ऋण पत्र खाते से एक लाख रुपए, प्रीमियम से पच्चीस, क्योंकि प्रीमियम का राशि सिर्फ पांच है, पांच हजार के ऋण पत्र से गुणा करेंगे तो पांच पंचे पच्चीस हजार। तो आपको समझ में आया। तो जब आप आवेदन का करते हैं तो प्रीमियम को आप सेकंड में दिखाते हैं, परंतु जब आप आवंटन या याचना पर आप प्रीमियम को दिखाएंगे तो फर्स्ट वाली प्रविष्टि में दिख-, दिखाई जाती है। Is that clear? इसलिए मैंने दो अलग अलग तरह के प्रश्न बताए ताकि पंजी प्रविष्टि में आपसे गलती ना हो। ऋण पत्र हो चाहे अंश हो, आवंटन पर अगर प्रीमियम शामिल है तो उसको फर्स्ट में ही दिखाना है, सेकंड में हमें टोटल दिखाना है। ठीक है, तो देखिए ये तो आपको समझ में आ गया। कुल बारह परसेंट ऋण पत्र आवंटन खाता विकलन एक लाख पच्चीस, ऋण पत्र खाते से एक लाख, प्रीमियम से पच्चीस हजार रुपए। कारण में आपको पता है क्या लिखना है, इतने ऋण पत्रों के लिए <clears throat> अ, प्रीमियम सहित प्राप्त होने पर यहां पर आपको लिखना है बैंक खाता विकलन एक लाख पच्चीस टोटल, ठीक, बारह परसेंट ऋण पत्र आवंटन खाता से एक लाख पच्चीस, क्योंकि इसका जो पच्चीस हजार अलग से था उसको आपने ऊपर में दिखा दिया, तो बस ये प्रविष्टि खत्म। तो ये होते हैं प्रीमियम जो रुपए में ही एक्स्ट्रा शामिल होते हैं और रुपए से निकाले जाते हैं। कई प्रश्नों में अलग से आपको पांच रुपए दस रुपए दिया जाएगा, कई प्रश्नों में आपको परसेंट बोला जाता है। क्या बोला जाता है? परसेंट, कि दस रुपए देखो इसमें दिया है, यहां पर बोल दिया था पांच परसेंट, तो हमने पांच परसेंट निकाला। ये दो कंडीशन होते हैं। I hope आपको मैंने दोनों प्रश्न बता दिए। तो प्रश्न में चाहे परसेंट दे चाहे स्पष्ट रूप से रुपए दे, आपको पता चल गया कि कितने रुपए का प्रीमियम और आवंटन है जो भी है उसका राशि कैसे निकालना है और इस तरह से प्रविष्टि करना है। I hope आप प्रीमियम को समझ गए और आप बना लेंगे। ठीक, अब हम जान-, जाते हैं हमारे नेक्स्ट में, नेक्स्ट टॉपिक में। <coughs> नेक्स्ट टॉपिक है बट्टे पर निर्गमन। क्या है? बट्टे पर निर्गमन। तो ध्यान दीजिए, अंश हो चाहे ऋण पत्र हो, बट्टा दोनों के लिए है। ठीक है, अब बट्टा दोनों में होता है। सबसे पहले अगर बट्टे की भी हम बात करें तो बट्टा भी ज्यादातर आवंटन में होता है, ठीक है, लेकिन आवेदन पर भी हो सकते हैं। क्लियर। अब इसके लिए मैंने नीचे एक प्रश्न लिखा, ध्यान से देखिए। बीस रुपए वाले दस हजार समतांश दस परसेंट बट्टे पर निर्गमित किए, समस्त अंश एकमुश्त प्राप्त हो गए, समस्त अंश एकमुश्त प्राप्त हो गए। ठीक है, कितने रुपए वाले? बीस रुपए वाले। कितने अंश? दस हजार समतांश। कितना परसेंट बट्टा? दस परसेंट बट्टा। तुरंत जितने भी रुपए हैं उसी में से आपको बट्टा या प्रीमियम को अलग करना है, अगर परसेंट में है तो। तो दस परसेंट बट्टा है, एक जीरो से एक जीरो कटा, एक जीरो से एक जीरो कटा, इसका मतलब सिर्फ दो रुपए बचा, दो एक कम दो, मतलब दो रुपए का बट्टा आपको काट देना है। तो आपको याद रखना है प्रीमियम जुड़ता है, कुल रुपए में प्रीमियम जुड़ता है। तो दोनों में सौ रुपए था, उसमें दस परसेंट प्रीमियम जुड़ा तो एक सौ दस हो गए। ठीक है, यहां पर वो घटता है, क्या होता है? घटता। तो आपको बीस रुपए में कुल रुपए कितने हैं? बीस, उसमें से इस दो रुपए को घटाना है, तो कितने रुपए बचे आपके पास? अट्ठारह रुपए। कितने बचे भाई? अट्ठारह रुपए। तो आपको समझ जाना है कि अब जो एंट्री होगी एक्चुअल में बैंक में कितना मिला, दो रुपए घट करके मिला। तब आपको प्रविष्टि क्या करना है, ध्यान से देखिए। बैंक खाता विकलन एक मुश्त प्राप्त हो रहा है, बैंक खाता विकलन अट्ठारह रुपए का गुणा कर दीजिए दस हजार से, एक लाख अस्सी होगा। तो बैंक खाता विकलन एक लाख अस्सी, अंश आवेदन खाता से एक लाख अस्सी। क्लियर? कारण में बताना है आठ रुपए प्रति आठ रुपए प्रति दस हजार समतों, दस हजार समतांश के लिए आठ रुपए प्रति आवेदन प्राप्त होने पर, ये आपको ध्यान देना है, बट्टा काट करके, ठीक। सेकंड प्रविष्टि क्या करेंगे, सेकंड में अब आपको दिखाना है कि बट्टा कितना था, तो आवेदन वाले के सेकंड में आपको दिखाते हैं। आप लिखेंगे अंश आवेदन खाता विकलन, सॉरी समता अंश आवेदन खाता विकलन एक लाख अस्सी, बट्टा खाता विकलन बीस हजार रुपए। अब बीस कैसे निकला, दो रुपए ही तो था, दो रुपए में दस का गुणा कर दीजिए दस हजार का, तो दस दूनी बीस हजार रुपए। तो आवेदन से विकलन एक लाख अस्सी, बट्टा विकलन बीस हजार रुपए, टोटल पूंजी खाते से दो लाख रुपए। समझ आया? इस तरह से आपको प्रविष्टि करना होता है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। सेकंड देखिए, अब ऋण पत्र में यहां पर मैंने लिखा सौ रुपए वाले दो हजार छह परसेंट ऋण पत्र जिसमें दस परसेंट बट्टा है, सौ रुपए का दस परसेंट दस रुपए होगा, सौ रुपए का दस परसेंट दस रुपए होगा। <clears throat> तो हमने निकाला सौ रुपए गुणी दस बट्टे सौ, जो कि कितना निकलेगा, दस रुपए निकलेगा। मतलब इसमें जो बट्टा है वो कितना है, वो दस रुपए है। कितने ऋण पत्र हैं आपके पास, दो हजार ऋण पत्र है। अगर मैं बट्टे की राशि अलग से निकालना चाहूं तो मुझे पता चल गया कि बट्टा बीस हजार का है। कितने का है, बीस हजार का। <clears throat> अब आवंटन पचास रुपए के हैं जिसमें बट्टा शामिल है। इसका मतलब अगर आवंटन या आवेदन में बोला जाए कि वो शामिल है, इसका मतलब जितने रुपए का बट्टा उसको अलग कर दीजिए। तो पचास में दस रुपए का तो पहले से वो शामिल हो चुका है, तो अलग कर दीजिए। तो जो अलग हुआ वो पैसा एक्चुअल में आवंटन का है, या आपके प्रश्न में आवेदन दिया होगा तो आवेदन का होगा। तो आवंटन का राशि कितना है, चालीस रुपए। अब अगर आप आवेदन सॉरी आवंटन की राशि निकालना चाहें तो चालीस गुणित आपको दो हजार करना है जितने आपके पास ऋण पत्र है। तो चालीस दूनी अस्सी, तीन जीरो का तीन जीरो। इसका मतलब आप जब एंट्री करेंगे आवंटन का तो आवंटन में फर्स्ट में ही दिखाना है, आवेदन में सेकंड में दिखाते हैं, ठीक है। तो आपको लिखना है छह परसेंट ऋण पत्र आवंटन खाता विकलन, उसकी राशि कितनी थी, अस्सी हजार रुपए, तो आप लिखेंगे अस्सी हजार रुपए। बट्टा विकलन में दिखाना है तो ऋण पत्र, ऋण पत्र पर बट्टा विकलन, ऋण पत्र पर बट्टा खाता विकलन बीस हजार रुपए, टोटल छह परसेंट ऋण पत्र खाता से एक लाख रुपए। दोनों को जोड़ेंगे तो एक लाख होगा कि नहीं होगा ना ये। अब देखिए बैंक में जब पैसा डालेंगे तो एक लाख आएगा कि अस्सी हजार आएगा, अस्सी हजार आएगा, क्योंकि बीस हजार तो कट गया, डिस्काउंट था वो। तो आपको लिखना है बैंक खाता विकलन अस्सी हजार रुपए, ऋण पत्र आवंटन खाता से अस्सी हजार रुपए। आई होप आपको समझ में आ गया, ठीक है। तो आपने देखा प्रीमियम कुल रुपए में जुड़ जाता है और मूल्य को बढ़ा देता है, और उतना ही राशि बैंक और उसमें दोनों में रहते हैं। बट्टा क्या होता है, डिस्काउंट होता है, छूट होता है, जो हानि है, तो उतने से पैसा कम हो जाता है। मतलब अगर दो लाख रुपए मिलना था तो दो लाख का अगर दस परसेंट बट्टा का निकाल दो तो आपको सिर्फ एक लाख अस्सी मिलेगा, क्योंकि दो लाख का दस परसेंट बीस हजार होता है। इसलिए आप बैंक में कितना विकलन करते हो, एक लाख अस्सी। यहां भी टोटल एक्चुअल में कितना मिलना चाहिए था हमें? हमें मिलना चाहिए था एक लाख, पर दस परसेंट तो बट्टा था तो वो घट गया, तो आपको कितना मिला? अस्सी हज़ार रुपये मिला। तो आई होप आपको प्रीमियम और बट्टा समझ में आ गए। तो ये प्रश्न अब अलग अलग जो मैं टॉपिक बताने वाला हूं उसमें ये दोनों शामिल होंगे। तो खैर मैं आपको अलग टॉपिक बताने वाला था, परंतु आपको पता होना चाहिए अब हम जितना भी टॉपिक पढ़ेंगे, अल्पदान, अवशिष्ट याचना, अति अभिदान, ये जितना भी अभी हम पढ़ेंगे उन सब में ये सब शामिल हो सकते हैं, इसलिए मैंने आपको कवर करवा दिया। आई होप आप इसको समझ चुके हैं। अब अब ऐसे जितने भी प्रश्न आपको मिलेंगे जो प्रीमियम पर और बट्टे पर निर्गमन है उसको बना करके देखिए, कमेंट करके बताइए कि हाँ बन जा रहा है या अभी भी कुछ डाउट है, ठीक। परंतु पहले सारे टॉपिक को देख लीजिए जो मैं बता रहा हूं, क्योंकि पूरा टॉपिक क्लियर हो जाएगा ना तो प्रश्न आपसे चुटकी बजा के बनेगा, ठीक, ये मेरी गारंटी है। अब मैं बताता हूं नेक्स्ट प्रश्न। तो अब हम देखेंगे अवशिष्ट याचना, ठीक है। अब ये अवशिष्ट याचना क्या होता है, देखिए जितने अंशों का या ऋणपत्रों का निर्गमन किया जाता है उसमें से कुछ अंश और ऋणपत्र कोई अंशधारक या ऋणधारी भुगतान नहीं कर पाता, तो कुछ कम पैसों की प्राप्ति होती है, यही अवशिष्ट याचना है, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए दस रुपये वाले, ठीक है, अभी हम दोनों को समझेंगे, नीचे हम अंश को समझेंगे, ऊपर में हम ऋण पत्र को समझ रहे हैं, ठीक, और ये टॉपिक दोनों में है, ठीक है। तो ये तो क्लियर हुआ कि ये टॉपिक दोनों में है। अब देखिए दस रुपये वाले दस हजार नौ परसेंट ऋण पत्र निर्गमित किए गए, आवेदन पर एक रुपये, आवंटन पर दो रुपये, जो बचा वो शेष अंतिम और प्रथम याचना पर था, प्रथम और अंतिम याचना पर। एक हजार ऋण पत्र से याचना राशि प्राप्त नहीं हुई। अब कोई एक ऋणधारी था जिसके पास एक हजार अंश, एक हजार ऋण पत्र थे, उसने याचना की राशि का भुगतान नहीं किया। इतना समझ में आ गया कि कुछ चीज़ों का भुगतान नहीं हो पाता। अब एंट्री कैसे करेंगे, तो इसमें देखिए आवेदन भी है, आवंटन भी है, फिर है याचना। तो देखिए क्या भुगतान नहीं हो पा हो पाया है याचना एक हज़ार ऋण पत्रों के मुताबिक, तो इसका एंट्री में आपको जोड़ घटाव करना है, परंतु ये दोनों तो सिंपल रहेंगे। तो उनका जो पहले प्रविष्टि करते थे ना, बैंक खाता विकलन, अंश आवेदन से अंश आवेदन खाता विकलन, ऋण पत्र से, ये बिल्कुल वैसे ही रहेगा। तो यहाँ पर कोई बदलाव नहीं हो, तो मैं डायरेक्ट जहाँ पर जोड़ घटाव करना है वो समझा रहा हूँ, तो ध्यान से समझिए। देखिए दस रुपए वाले में से एक रुपए आवेदन में चले गए, दो रुपए आवंटन में चले गए, कुल कितने रुपए चले गए, तीन रुपए। तो कितना बचा, सिर्फ सात रुपए बचा। कितना बचा, सात रुपए, ठीक है। दस रुपए में से तीन रुपए चले गए, एक आवेदन और दो आवंटन पर, तो सात रुपए बचा। अब जो बचा वही प्रथम और अंतिम याचना पर जाएगा, मतलब कितने रुपए जाएगा, सात रुपए। अब जितने भी अंश है, सॉरी ऋण पत्र है, उसका गुणा किससे करना है, सात से करना है, तो सात एकम सात या सात धाम सत्तर, तो <clears throat> सत्तर हजार रुपए की एंट्री होगी। कितने की, सत्तर सत्तर हजार रुपए की। तो सबसे पहले प्रथम और अंतिम याचना है, तो आप लिखेंगे नौ परसेंट ऋण पत्र प्रथम और अंतिम याचना खाता विकलन सत्तर हजार रुपए, नौ परसेंट ऋण पत्र खाते से सत्तर हजार रुपए। ये क्लियर है, ये नॉर्मल है। लेकिन ये एक हजार रुपए ऋण, एक हजार ऋण पत्र नहीं भुगतान हो पाए जो याचना के थे। अब देखिए याचना का अमाउंट कितना है, सात है, ठीक है। कितने ऋण पत्र थे जो नहीं भुगतान हुआ, एक हजार, एक हजार सत्ते सात हजार, तो मतलब सात हजार आप दिखा तो रहे हो इतना मिलना था, पर मिला कितना, इतना का भुगतान नहीं हुआ, तो सात हजार को घटा दीजिए तब पता चलेगा कितना मिला। तो सत्तर हजार में सात हजार घटाएंगे तब पता चला तिरसठ हजार मिला, मतलब बैंक में कितना आया, बैंक खाता विकलन तिरसठ हजार रुपये, ऐसे लिखना है। नौ परसेंट ऋण पत्र प्रथम और अंतिम याचना खाता से तिरसठ हजार रुपये, ये चीजें होती है। तो आपको प्रश्न सिंपल देगा, जैसे आपने सममूल्य पर पढ़ा, इतने रुपए आवेदन, इतने रुपए आवंटन, इतने रुपए याचना पर। लास्ट में बताएगा प्रश्न के लास्ट लाइन में कि इतने अंशधारी या ऋणधारी होंगे जो याचना का भुगतान नहीं कर पाएंगे या आवंटन का या आवेदन का, तो उसका राशि आपको निकालना है इस तरह से। और जब आप आवेदन आवंटन में प्रथम याचना का एंट्री करेंगे तो जब बैंक वाला कॉलम आता है वहां पर ध्यान देना है, ये चीजें घट करके आएंगी क्योंकि उतने का भुगतान ही नहीं हुआ। तो सत्तर हजार लिखेंगे क्या, नहीं, जो नहीं भुगतान हुआ उसको काट करके लिखेंगे, इसका मतलब तिरसठ हजार रुपये आएगा। समझ आया? एक प्रश्न और है उसको देख लेंगे तो पूरा क्लियर हो जाएगा। तो ये था ऋण पत्र, ये था ऋण पत्र। अब आपको देखना है अंशों को। एक चीज और बता दूं कि देखिए कुल दस हजार ऋण पत्र थे जिसमें से एक हजार का भुगतान नहीं हो पाया, तो फिर कितने का भुगतान हुआ, तो दस हजार में एक हजार को घटा दीजिए, मतलब नौ हजार ऋण पत्रों का भुगतान हुआ। क्लियर है? ऐसा आपको लिख लेना है कारण में, ठीक। अब अंश को देखते हैं। अंश में है पांच सौ समता अंश सौ रुपए है, ओके ठीक। तो पांच सौ समता अंश सौ रुपए प्रति, आवेदन पर तीस रुपए, आवंटन पर तीस रुपए, प्रथम याचना पर बीस रुपए और अंतिम याचना पर बीस रुपए। प्रश्न सिंपल है, कुल अंश पता है, कुल रुपए पता है, रुपए बराबर डिवाइड है, कोई जोड़ घटाव नहीं है, ठीक। आपको बस पंजी प्रविष्टि करना है। लेकिन अलग कैसे हुआ तो नीचे आगे पढ़िए। एक अंशधारी जिसके पास दस अंश थे ने दोनों याचना की राशि नहीं चुकाई या चुका नहीं पाया, तो ऐसे लास्ट में बताया जाता है कि कोई अंशधारी है जो इतने अंशों का भुगतान नहीं कर पाया। अब किसमें नहीं कर पाया, याचना में। यही है प्रश्न। अब देखिए सबसे पहले तो आप लास्ट लाइन को भूल करके एंट्री करेंगे नॉर्मल तरीके से। तो कैसे एंट्री करेंगे, बीस रुपए का है प्रथम याचना, कितने अंश है, पांच सौ अंश है, बीस और पांच सौ का गुणा करेंगे कितना आएगा, दस हजार आएगा। कितना आएगा, दस हजार। तो आप लिखेंगे समता अंश प्रथम याचना खाता विकलन दस हजार रुपए, समता अंश पूंजी खाता से दस हजार रुपए। क्लियर। लेकिन अब बैंक में कितना आया, इतने याचना की राशि नहीं चुका पाई, ठीक है, जिसके पास दस अंश थे, दस अंश थे, याचना का अमाउंट कितना है भाई, बीस रुपए है, तो दस और बीस का गुणा करेंगे कितना आएगा, दो सौ आएगा। इसका मतलब दस हजार में से दो सौ रुपये नहीं मिला, तो फिर कितना मिला बैंक में, तो दस हजार में दो सौ घटाइए, मतलब नौ हजार आठ सौ रुपये मिला। कितना मिला, नौ हजार आठ सौ। तो आपको लिखना है बैंक खाता विकलन नौ हजार आठ सौ, समता अंश प्रथम याचना खाता से नौ हजार आठ सौ। कारण में बताना है कि पांच सौ अंश थे जिसमें से दस अंशों का भुगतान नहीं हुआ, तो फिर कितने अंशों का भुगतान हुआ, चार सौ नब्बे अंशों का। तो आपको लिखना है चार सौ नब्बे अंशों का बीस रुपये प्रति प्रथम याचना के हिसाब से भुगतान किया गया या प्राप्त किया गया। क्लियर है, ये आपको लिखना है। अब सेम बोला गया है, मतलब दोनों याचना बोला गया है, तो सेम प्रविष्टि आपको अब अंतिम याचना का करना है। आप सबसे पहले बोलेंगे समता अंश अंतिम याचना खाता विकलन, राशि क्या रहेगा, वही दस हजार रहेगा।
ठीक, समतांश पूंजी खाता से दस हजार रुपये रहेगा, ये दोनों क्लियर रहेंगे इसलिए मैं नहीं लिखा हूं, ठीक है। <clears throat> जब बैंक में आएगा उसकी राशि तो बैंक में आपको लिखना है सेम बैंक खाता विकलन नौ हजार आठ सौ, क्योंकि उसका भी तो बीस रुपये है, उसका भी यही अमाउंट निकलेगा। वहां भी आपको अंश कितने का भुगतान हुआ, चार सौ नब्बे का, तो बैंक खाता विकलन नौ हजार आठ सौ, समता अंश अंतिम याचना खाता से नौ हजार आठ सौ, क्लियर। चार सौ नब्बे अंशों का बीस रुपये प्रति याचना के हिसाब से राशि प्राप्त हुई। आई होप आपको समझ में आया। तो ये होते हैं अवशिष्ट याचना, जो कि है सिंपल, लेकिन लास्ट वाला जो लाइन है उसके हिसाब से आपको बैंक में जब किसी किसी अंशों की राशि आती है तो उतना अमाउंट घटा करके लिखना है, फिर वो चाहे ऋण पत्र का हो चाहे अंश का हो। इज दैट क्लियर? अब आपसे बन जाएगा, समझ में आ गया। चलिए नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं। चलिए अब हम अग्रिम याचना को समझते हैं। इस टॉपिक को समझने के बाद वीडियो को यहीं समाप्त करेंगे, इसके बाकी के टॉपिक हम बाद में कवर करेंगे, ठीक है। वीडियो काफ़ी बड़ा हो जाएगा वरना। अब अग्रिम याचना क्या है, ठीक, अग्रिम याचना में ये होता है कि कुछ याचनाओं की राशि आवेदन के समय या आवंटन के समय, मतलब जो किस्त मुझे अगले महीने देना है मैं उसको इसी समय दे रहा हूँ। हर साल आपको बीमा देना होता है, मान लीजिए अगले साल का आप इसी साल दे रहे हैं तो ये अग्रिम हो गया, एडवांस हो गया। तो जिस चीज़ का भुगतान समय से पहले कर दिया जाए वो अग्रिम याचना कहलाता है। प्रश्न है दस रुपए वाले चालीस हजार अंश जो निर्गमित किए गए, आवेदन पर तीन रुपए, आवंटन पर चार रुपए, प्रथम याचना पर तीन रुपए, तो तीन तीन छह चार दस रुपए कुल हो गए। और अरुण जिसके पास चार सौ अंश है <clears throat> उसने आवंटन के समय ही याचना का भुगतान कर दिया। किसके समय? आवंटन के समय ही याचना का भुगतान कर दिया। तो ध्यान से देखिए, प्रश्न कहता है सिर्फ आवंटन संबंधित प्रविष्टियां कीजिए। तो आवंटन संबंधित प्रविष्टि करेंगे तो हम लिखेंगे चार रुपए आवंटन चालीस हजार अंश, तो चार चौक सोलह, एक लाख साठ हजार। तो अंश आवंटन खाता विलयन एक लाख साठ हजार रुपए, अंश पूंजी खाता से एक लाख साठ हजार रुपए। क्लियर? ठीक। अब जो प्रश्न कहता है कि अरुण जिसके पास चार सौ अंश थे उसने आवंटन के समय ही याचना का भुगतान कर दिया। क्लियर? अब देखिए, हमको तो पता है आवंटन का कितना होना है, एक लाख साठ हजार। कितना होना है? एक लाख साठ हजार। लेकिन इसी समय जिसके पास चार सौ अंश थे उस व्यक्ति ने याचना का भी भुगतान किया और याचना का अमाउंट है तीन रुपए, इसका मतलब चार तिया बारह सौ रुपए का भी भुगतान इसी समय हो गया। तो आपको लिखना है कुल बैंक में कितना आया, दोनों राशि जुड़कर क्या आया, तो आपको लिखना है बैंक खाता विकलन एक लाख इकसठ हजार दो सौ। तो आपको क्या लिखना है, एक लाख इकसठ हजार दो सौ। परंतु आपको बताना है आवंटन से है सिर्फ एक लाख साठ हजार और यह है अग्रिम याचना, ये क्या है, अग्रिम याचना से बारह सौ रुपए, और इन्हीं दोनों को जोड़ेंगे तो ये सौ हो रहा है एक लाख इकसठ हजार दो सौ। समझ आया? अब इसी में एक और टॉपिक जुड़ा है, अग्रिम याचना और देय ब्याज। क्या है ये? देय ब्याज।
तो प्रविष्टि तो पता चल गया कैसे करना है, तो सेकंड में आपको दिखाना है कि इसमें और क्या चीज शामिल था, इस तरह से आपको लिखना है। तो आई होप आपसे बन जाएगा। बाकी के प्रश्न सिंपल होंगे, ये आवेदन या मटन ये सब बिल्कुल सिंपल होगा। जहां पर एडवांस की बात की जाती है उसको इस तरह से बनाया जाता है, ठीक। अब ऋण पत्रों की अगर मैं बात करूं तो ऋण पत्र भी सेम होगा, ऋण पत्र भी सेम होगा, प्रविष्टि भी उसकी सेम होगी, परंतु अगर उसमें ब्याज निकालने को कहा जाए तो वहां पर सबसे पहले तो ब्याज की दर दिया जाएगा। क्या दिया जाएगा? ब्याज की दर। जैसे एग्जाम्पल के लिए दो परसेंट का ब्याज देता है, वार्षिक कितना देता है? दो परसेंट का। ये है, अगर कोई एडवांस में दे दे तो उसको दो परसेंट का हम ब्याज देंगे, ऐसा बोलते हैं, ठीक है। अब जिस भी चीजों का भुगतान, याचना हो चाहे आवंटन हो, उसका भुगतान अगर पहले होता है तो वहां पर आपको समय बताया जाएगा। क्या बताया जाएगा? समय। जैसे कि एक जून, ठीक है, या जनवरी, जनवरी, अगस्त, कुछ भी, ये आपको एक समय बताया जाएगा, ठीक है। तो समय को ही ध्यान में रखना है आपको। किसको ध्यान में रखना है? समय को, ठीक है। पहले तो आपको दर को ध्यान में रखना है, दूसरा फिर आपको समय को ध्यान में रखना है। तो अगर एक प्रश्न बताना चाहूं तो आप ऋण पत्र को ओपन कर लीजिए। ऋण पत्र में मैं आपको बताता हूं एक प्रश्न। ऋण पत्र में एक प्रश्न है, सौ रुपए वाले एक हजार छह परसेंट ऋण पत्र जिनका निम्न अनुसार भुगतान करना था, बीस रुपए आवेदन, पैंतीस रुपए आवंटन, दस रुपए प्रथम याचना, शेष पैंतीस रुपए अंतिम याचना पर, ठीक है। दस बीस रुपए आवेदन, पैंतीस रुपए आवंटन, दस रुपए प्रथम याचना और पैंतीस रुपए का अंतिम याचना, ठीक है। नीचे बताया गया है छह परसेंट ऋण पत्रों के निर्गमन पर यह शर्त है कि छह परसेंट ऋण पत्र की संपूर्ण राशि एक, एक साथ छह परसेंट ऋण पत्र आवंटन की तिथि पर ही की जा सकती है। तो इनकी शर्त क्या है? आवंटन की तिथि पर ही बाकी चीजों का भुगतान किया जा सकता है और इस स्थिति में इस अग्रिम भुगतान की राशि पर दो परसेंट की दर से वार्षिक ब्याज दिया जाएगा। तो देखिए शर्त यह है कि आवंटन के समय पर ही जो भी चीज है, आपका आवेदन हो चाहे प्रथम याचना हो चाहे अंतिम याचना हो, इसी के साथ ही आपको भुगतान करना है। और अगर कोई कर देता है तो उसको दो परसेंट का वार्षिक ब्याज दिया जाएगा, ठीक। अगला आ, हम्म, ब्याज दिया जाएगा और ब्याज का भुगतान उस तिथि को किया जाएगा जबकि अंतिम याचना की राशि का भुगतान देय होता है, ठीक है। तो उस ब्याज की गणना उस तिथि को की जाएगी या ब्याज का भुगतान उस तिथि को किया जाएगा जब अंतिम याचना का भुगतान होगा। मतलब लास्ट में उसको जितना पैसा का भुगतान करना है वो भुगतान हो जाएगा, तब ब्याज की राशि उसको दी जाएगी, ठीक। अब बताया है चार सौ छह परसेंट ऋण पत्र धारकों में इसी शर्त के अनुसार छह परसेंट ऋण पत्रों को छह परसेंट ऋण पत्रों की राशि का भुगतान आवंटन की तिथि पर ही कर दिया, ठीक है। तो ऐसे ऋण पत्रधारी जिनके पास चार सौ ऋण पत्र थे उन्होंने इस आवंटन की तिथि पर भुगतान कर दिया, ठीक है। क्या क्या किया तो देखिए, निर्गमित तिथि में एक जनवरी सन दो हज़ार दो को एक जनवरी सन 2002 को। अब निर्गमित करने की तिथि है एक जनवरी सन 2002, ठीक है, इस तिथि को कर देगा तो अच्छी बात है, ठीक है। <clears throat> मतलब निर्गमित करने की तिथि है एक जनवरी सन 2002। यहाँ पर एक मार्च 2002 को प्रथम याचना का भुगतान किया जाता है और एक जनवरी सन 2002 को अंतिम याचना का भुगतान किया जाता है। अब इनकी अमाउंट कितनी कितनी है, तो प्रथम याचना का आपको पता होना चाहिए दस रुपये है और अंतिम याचना का पैंतीस रुपये है, ठीक। अब इसने जब दो मार्च को भुगतान किया तो उसी दिन आवंटन का भी करना था, तो उसी दिन उसने आवंटन का कर दिया। तो जो ब्याज निकलेगा वो आवंटन और प्रथम याचना का टोटल पे निकलेगा। तो आवंटन की राशि पैंतीस रुपए, प्रथम याचना का दस रुपए, दोनों मिलाकर हुए पैंतालीस रुपए। कुल कितने अंश का भुगतान करना था एक्स्ट्रा चार सौ, सॉरी कितने ऋण पत्र का, चार सौ ऋण पत्र का। तो आप लिखेंगे पैंतीस गुणित चार सौ बराबर अट्ठारह हजार, कितना निकलेगा अट्ठारह हजार। अब उसी अट्ठारह हजार पर आपको ब्याज निकालना है। तो देखिए जनवरी के बाद उसने मार्च में दिया, कब दिया, मार्च में दिया, तो जनवरी फरवरी दो महीने का रास लगा, ठीक है, मतलब ब्याज मिलेगा उसको दो महीना का ब्याज मिलेगा। तो आपने लिखा दो महीने का ब्याज, कुल रुपए जितने हुए दो बटे बारह, दो महीने हुए इसलिए दो बटे सौ, ये दो परसेंट की दर है जो बता दिया प्रश्न में। तो दो जीरो से आपने दो जीरो काटा, ठीक है, दो एकम दो, दो, दो छक, हाँ, दो छक्के बारह, दो एकम दो, दो तिया छः, तीन, तीन छक्के अट्ठारह, ये एक जीरो बचा मतलब साठ बचा, आपने लिख लिया साठ, ठीक। अब दूसरा देखिए, अंतिम याचना का भुगतान होगा, कब हुआ है, जून में हुआ है। तो जब जैसे ही पहला वाला भुगतान हो उसके बाद की तिथि तक का उनका देखते हैं, तो मार्च अप्रैल मई जून में भुगतान हो गया, तो मार्च अप्रैल मई तीन महीने हुए, तो आपको तीन महीने का ब्याज निकालना है। तो पहला भुगतान होने के बाद जब दूसरा होता है तो उस तिथि से लेकर के इस तिथि को गिनते हैं, ठीक। अब इसकी राशि कैसे निकालेंगे, तो देखिए अंतिम याचना पैंतीस रुपए का है, उसका भी चार सौ ऋण पत्रों से गुणा करेंगे तो पैंतीस दूनी सत्तर, सत्तर दूनी एक सौ चालीस, मतलब चौदह हजार रुपए। तो तीन महीने के बाद निकलेगा चौदह हजार गुणे तीन बट्टे बारह, महीनों की संख्या, और ये दर दो, दो परसेंट का। दो जीरो से दो जीरो काटा आपने, तीन एकम तीन, तीन चौक बारह काटा, और दो एकम दो, दो दूनी चार। अब एक सौ चालीस का आधा कितना होगा, सत्तर होगा। तो ये हुए आपकी ब्याज का अमाउंट, जिसको हम टोटल कहेंगे एक सौ तीस रुपये। अब पंजी प्रश्न जब करेंगे तो लास्ट में आपको बोल देना है अग्रिम याचना पर ब्याज खाता विकलन बैंक खाते से, ठीक है। ये आपको उदाहरण नंबर आ, कौन सा, ये नौ में मिल जाएगा, सॉरी उदाहरण नंबर ग्यारह में मिल जाएगा। तो बाकी की पंजी प्रश्न तो कॉमन होगी, बस ये ब्याज का अलग से होगा। तो आपने तो सबसे पहले अग्रिम याचना सीख लिया अंशों के माध्यम से, ऋण पत्रों के माध्यम से अपने समय के हिसाब से ब्याज निकालना सीख लिया। I hope आपने आज बहुत कुछ समझ लिया। अब बहुत सारे प्रश्न हैं इस चैप्टर के जिसको आप बना सकते हैं, और इस एक वीडियो में आपको फायदा मिल गया। आपने एक ही वीडियो में अंश को भी समझ लिया, ऋण पत्र को भी समझ लिया। अब आप दोनों ही चैप्टर के ऐसे पांच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, पच्चीस प्रश्न बना सकते हैं उदाहरण और क्रियात्मक प्रश्न मिला करके। मैं आपको बताना चाहूंगा कि इंपॉर्टेंट प्रश्न उदाहरण के भी होते हैं और क्रियात्मक प्रश्न के भी होते हैं, और एग्जाम में डिफिकल्ट से डिफिकल्ट जो प्रश्न कंफ्यूज कर दे ऐसा प्रश्न नहीं पूछा जाता, काफी सिंपल तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं।
तो इन प्रश्नों का आप अभ्यास करें जितना मैंने बताया है। उदाहरण को जरूर बना करके देखें, इससे रिलेटेड क्रियात्मक प्रश्नों को बनाकर देखें, कमेंट करके बताएं वीडियो कैसा लगा। Don't forget like and subscribe. मैं मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।